शिवराज की सत्ता पर मंडराया संकट क्या जा सकती है शिवराज की कुरसी उपचुनाओ को लेकर क्यों खबरा रहे हैं सिवराज क्या दिल्ली से आया है कोई परमाद गवर्दलब है कि जिस तरह बीजेपी ने अपने दो राजियों के मुख्य मंत्री को हटाया उसे देखते हुए सिवराज की भी चिंता बढ़ने लगी है बदादे मंध्य प्रदेश की सियासत एक बार फिर उपचुनाओ की कसवटी पर उतरने की तयारी में है इस बार तीन विधान सभा छेत्रों और लोग सभा की एक सीट के लिए उपचुनाओ होने वाले हैं हाला कि अभी तक चुनाओ कारिक्रम की गोशना नहीं हुई है लेकिन राजनीतिक दल दयारियों में जुट गये हैं छेत्रवार सामाजिक समी करोडों को सहेजने के साथ प्रत्यासी चयन की कबायत सुरुकी जा चुकी है यद्यपीन उपचुनाओ के परिडाम से तो ना भाजपा की केंद्र सरकार पर कोई असर पढ़ने वाला है और ना राज्य सरकार पर लेकिन है ये महत्युकूर दरसल वर्स 2023 में होने वाले विधान सभा चुनाओ के लिए माहोल बनाने की ध्वनी इन उपचुनाओ से निकलेगी खुद मुख्यमंद्री सिवराज सिंग चौपान भी सुईकार कर चुके हैं कि सरकार पर असर डालने वाले उपचुनाओ ज्यादा तनाव देने वाले होते हैं इसलिए कारेकरता इन उपचुनाओ को कमभेरता से ले और जी सुनिश्चित करने के लिए जुट जाए वहें कांग्रेस भी इन उपचुनाओ को अपने लिए एक आउसर के रूप में देख रही है उसे उमीद है कि कोरोना काल के दौरान पैदा हुई बिसम इस्तितियों के कारण सायद उसके हिस्से कोई करिस्म हो जाए हलकि या सच्चाई है कि 2018 में सरकार बनाने के बाद अंत दमखम के साथ मैदान में उतरने की तयारी कर रही है दरसल भाजपा से जुड़े लोग मानते हैं कि 27 सीटों पर हुए उपचुनाओ की तरह ही इस बार भी करो या मरो की तरज पर पार्टी लड़ेगी और जीतेगी वे कहते हैं कि जोद्रादि सिंधिया के भाजपा में सा साखा फैर आएगी हलाकि कुछ मापूर्व विधान सभा की दमूह सीट पर हुए उपचुनाओ में भाजपा को बड़ी पराजय मिली थी इस हार का संदेह यही है कि लोग सभा की एक और विधान सभा की तीन सीटों के उपचुनाओ का अंग्रेश ते अधिक भाजपा के के लिए चुनाओती है ऐसे ही खबरों से अफडेट रहने के लिए सरोकार इंडिया से जुड़े रहे सरोकार इंडिया में उस्ट्रस के लिए